हे गाइस तो आप सबका स्वागत है एक और न्यू वीडियो में atmix की। Dog vs Dogs में आज हम दो कैटेगरी की dog breed के बारे में बात करने वाले हैं। पहले आते हैं friendly dog breeds, सेकंड आता है guard dog breed. जानेंगे ये dog breed में क्या-क्या डिफरेंसेस देखने को मिल सकते हैं, ये अपनी अपनी जगह किस काम में आते हैं और क्या इनकी खामियां हैं। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक एम रखते हैं हम 800 लाइक्स का, तो ज़रूर से कंप्लीट कीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए, ये दोनों ही dog breed अपनी अपनी कैटेगरी के मास्टर्स होते हैं। अब फ्रेंडली मैं बोलता हूँ तो कई लोग बोलते हैं कि सर फ्रेंडली और guard dog में सिर्फ इतना तो डिफरेंस है कि वो guard dog सिर्फ गार्ड ही हमारी करेगा, और क्या डिफरेंस है। तो वो डिफरेंस भी मैं समझा देता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं friendly dog breed के बारे में। अब ये friendly dog ब्रीड्स में कौन से dog breed आते हैं? friendly dog breed में ऐसे dog breed आते हैं जो घुल मिल काफ़ी जल्दी जाते हैं, फैमिलीज़ के साथ आराम से रह लेते हैं। इनके एग्जाम्पल्स में दूँ तो लैब्राडोर रिट्रीवर हो गया, गोल्डन रिट्रीवर हो गया, बीगल हो गया, पग हो गया, पोमेरियन हो गया, इंडियन स्पिट्ज हो गया, डैशहंड हो गया। ये सब काफ़ी सारे friendly dog breed इनकी तरह और भी है और ये सब भी है। अब ये dog breed इनका फ्रेंडली होना एक काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज आ जाता है एक न्यू ओनर को, क्योंकि ये फ्रेंडली होते हैं तो ये dog breed को संभालना काफ़ी इजी होता है। अब संभालना मतलब मैं पावर की बात नहीं कर रहा हूँ कि इन dog breed आपको काफ़ी ज़्यादा पुल करेंगे, लीश पुलिंग करेंगे या फिर काफ़ी स्ट्रांग होते हैं, उस मामले की बात नहीं कर रहा। संभालना मतलब ये आपके घर में जो भी फैमिली मेम्बर्स है उनके साथ घुल मिल लेंगे, जो आप खाना दोगे यानी जो इनका डाइट प्लान बनाओगे वो भी अच्छे से फॉलो करते हैं। साथ साथ ये dog breed स्ट्रेंजर्स के साथ भी जल्दी से सोशलाइज हो जाते हैं। तो इवन अगर कोई स्ट्रेंजर आ जाए तो ये ऐसा नहीं कि बात नहीं करेंगे, थोड़ा बहुत फर्स्ट टाइम में कर लेंगे, लेकिन ये एक दो बार मिल ले तो इतना सोशलाइज हो जाएंगे कि अगली बार बात नहीं करेंगे, उनके साथ खेलने चले जाएंगे। तो ये एक डिसएडवांटेज आ सकता है कि स्ट्रेंजर्स के साथ सोशलाइज हो जाना। ये कब होता है कि अगर आप guard dog चाहते हैं, आपको ऐसा dog breed चाहिए जो protect करे ही, यानी कोई चांस ना ले, तो आपको friendly dog breed इस मामले में डिसएडवांटेज दे सकते हैं। लेकिन आपके घर में बेबीज़ है, अगर आपके फैमिली मेम्बर्स है या फिर आपका एक जॉइंट फैमिली में रहते हो, तो ये dog breed आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी चॉइस हो सकता है। ये एक दो बार में ही सोशलाइज हो जाएगा, अच्छे से फ्रेंडली बिहेवियर करेगा। अगर आप एक ऐसा dog breed चाहते हो जो घुल मिल के रहे, काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली हो, तो ये जो friendly dog breed की लिस्ट आती है जो मैंने बताई थी, आप friendly dog breed के साइड में जा सकते हो। अब बात करते हैं guard dog की। अब guard dog में ऐसे dog breed आते हैं जो किसी प्रोटेक्टिव काम के लिए यूज़ किए जाते हैं, यानी आपकी प्रोटेक्टिव के लिए भी काफ़ी अच्छे होते हैं, वो फैमिली मेम्बर्स की प्रोटेक्शन करते हैं, किसी चीज़ की भी प्रोटेक्शन करते हैं। इस लिस्ट में भी काफ़ी सारे dog breed आते हैं। फॉर एग्जांपल मैं दूँ जर्मन शेफर्ड ले लो, रॉटवाइलर ले लो, डॉबरमैन ले लो, बॉक्सर ले लो, मैस्टिफ टाइप dog breed ले लो, ऐसे कई सारे dog ब्रीड्स आते हैं जो कि काफ़ी अच्छे guard dog होते हैं। अब ये dog breed.
फर्स्ट टाइम ओनर के लिए इतनी अच्छी चॉइस नहीं होंगे जितने friendly dog breed होते हैं। अगर आप कोई नए ओनर हो जिसको सिर्फ dog breed प्यारे लगते हैं, पसंद है, फ्रेंडली चाहिए, नॉर्मल रहने वाला चाहिए, तो फ्रेंडली के साथ जा सकते हो। वो आपके लिए ईजी टू अंडरस्टैंड भी होंगे, संभालना भी इजी होगा और अच्छा होगा। लेकिन अगर आपको किसी प्रोटेक्शन के लिए चाहिए या फिर आप चाहते हैं कि आपका dog breed फैमिलीज़ के साथ अच्छा रहे लेकिन स्ट्रेंजर्स के साथ, या फिर उनकी प्रोटेक्शन करे काफ़ी ज़्यादा बिना कोई ज़रा भी सोशलाइज हुए, तो ये गार्ड डॉग्स आते हैं। ये dog breed किसी चीज़ की अपने ओनर के लिए काफ़ी प्रोटेक्टिव रहते हैं। अब ये dog breed जैसे मैंने बोला लेब्राडोर ले लो या फिर पग ले लो, बीगल ले लो, ये उनकी तरह नहीं है कि ये स्ट्रेंजर्स के साथ सोशलाइज हो जाए एक दो बार में, नहीं, ये dog breed स्ट्रेंजर के साथ जल्दी से सोशलाइज भी नहीं होंगे। इवन वो कई बार मिलने आ जाए तो भी उनको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है बॉन्ड बनाने में, और इवन सोशलाइज भी हो जाए तो अगर आप पे कोई अटैक करने की कोशिश कर रहा होगा जो अननोन पर्सन है जिसके साथ अभी अभी फ्रेंडली हुआ, तो भी वो उस पर अटैक कर सकता है। तो ये इनका एक एडवांटेज पॉइंट आ जाता है। ये dog breed भी फैमिलीज़ के साथ रह सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं रह सकते, इनको भी फैमिलीज़ के साथ घुल मिल के साथ रहना सिखाया है। लेकिन ये dog breed ज़्यादातर जो प्रायोरिटी है अपने एक तरफ दिखाते हैं, यानी ये dog breed घर में जिसके साथ ज़्यादा रहते होंगे, टाइम स्पेंड करते होंगे, उसके साथ इनकी प्रायोरिटी ज़्यादा होगी, उनकी सेफ्टी के लिए कुछ भी करेगा। अब इनकी डिसएडवांटेज नहीं कहूँगा मैं, इनकी भी कुछ प्रॉब्लम्स है जो आपको फेस करनी पड़ सकती है। जैसे कि अगर फ्रेंडली का आओगे तो स्ट्रेंजर के साथ जल्दी सोशलाइज होगा, वैसी चीज़ें देखने मिलेगी। इनमें ऐसा है कि अगर आप इनको कोई प्रॉपरली ट्रेन या सोशलाइज नहीं करते हो तो इनको संभालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ये आपके आउट ऑफ the hand जा सकते हैं, किसी और को बाइट कर सकते हैं, नुकसान पहुँचा सकते हैं अगर ट्रेन ना हो प्रॉपरली। ट्रेन हो प्रॉपरली तो कोई इशू नहीं है, सोशलाइज हो तो कोई इशू नहीं है। लेकिन इन dog breed की ट्रेनिंग पर आपको ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है friendly dog breed के मुकाबले में। इनको टाइम भी आपको ज़्यादा देना पड़ेगा ट्रेनिंग में friendly dog breed के मुकाबले में। अब फ्रेंडली और guard dog दोनों ही dog breed ट्रेन ईजी हो जाते हैं, ये दोनों का एडवांटेज है। बात करूँ सोशलाइज कौन सा पहले होगा तो ऑब्वियस बात है friendly dog breed जल्दी से सोशलाइज हो जाएंगे। इस मामले में friendly dog breed को पॉइंट जाते हैं। गार्ड डॉगिंग में guard dog breed की कैटेगरी को जाएगा। ऐसे ही कई सारे ऐसे जो पॉइंट्स आते हैं जिसमें ये दोनों ही dog breed अपनी अपनी जगह सही बैठते हैं। तो अगर आपको इन दोनों टाइप में से सिलेक्ट करना है कैटेगरी में से, तो अपनी लाइफ को देखिए। क्या आपको चाहते हैं कि आपको कोई प्रोटेक्टिव dog breed चाहिए या किसी चीज़ की प्रोटेक्शन, हाउस की प्रोटेक्शन के लिए चाहिए, तो guard dog breed के साथ जा सकते हैं आप लोग। या फिर आपको एक friendly dog breed चाहिए जिसके साथ टाइम स्पेंड करना है, खेलना है, कूदना है, गार्डिंग की स्किल्स ज़्यादा नहीं हो चलेगा, तो भी आप फ्रेंडली के साथ जा सकते हो। खेलना कूदना guard dog को भी चाहिए होता है। दोनों ही dog breed को अपने ओनर के साथ टाइम स्पेंड करना काफ़ी मस्ट है। तो ये कुछ पॉइंट आते हैं फ्रेंडली और guard dog breed में जिनको आपको ख्याल रखना ज़रूरी है। आशा करता हूँ आपको इस वीडियो में कुछ ना कुछ जानने मिला होगा। जानने मिला तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।